नमस्कार दोस्तों दोस्तों पौधों को हेल्दी और और हरा भरा बनाए रखने के लिए सबसे ज़्यादा पानी और धूप की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपके प्लांट को प्रॉपर धूप मिल रही है तो आपका प्लांट हेल्दी रहेगा, स्वस्थ रहेगा। और अगर आपकी बालकनी में धूप नहीं आ रही है तो कुछ ऐसे प्लांट मैं आज शेयर करने वाली हूँ जो आपकी बालकनी के लिए बिल्कुल परफेक्ट है और हमेशा वो आपकी बालकनी में बने रहेंगे, हरे भरे रहेंगे। तो चलिए चलते हैं ऐसे ही प्लांट के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले आता है ड्रेसिना। सबसे बहुत ही खूबसूरत प्लांट है ये ये एक इंडोर प्लांट है और बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। इसके बहुत सारे बेबी प्लांट हो जाते हैं दोस्तों, तो कई वैरायटी में आता है और एक प्लांट से कई प्लांट बन जाते हैं इसके। और बहुत ही सुंदर पत्तियाँ होती है इसकी, अट्रैक्टिव पत्तियाँ होती है और बहुत ही सुंदर लगेगा अगर आप अपनी बालकनी में इसको ऐड करते हैं। तो एक बार अगर आप लगाएँगे तो फिर ये बहुत सारे प्लांट बन जाएँगे और सालों साल चलेंगे। दूसरा आता है दोस्तों एग्लोनिमा। एग्लोनिमा भी बहुत सारी वैरायटी में आता है, ये भी एक इंडोर प्लांट है और बहुत ही खूबसूरत पत्तियाँ इसकी होती है, बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। आपकी बालकनी को ये बहुत ही सुंदर लुक देगा। ये कई वैरायटी में आता है, मेरे पास दो है, रेड एग्लोनिमा और ये ग्रीन एग्लोनिमा। बहुत ही आसानी से ये चल जाता है, कम केयर में चलने वाला ये प्लांट है, पानी भी इसे कम चाहिए होता है। तो इसको आप बहुत ही आसानी से अपनी बालकनी में, अपने टेरिस पे आप इसको लगा सकते हैं और बहुत ही सुंदर ये पौधा है और आप इसको ब्राइट लाइट इसको और हवा इसकी ज़रूरत होती है, धूप की ज़रूरत इसे नहीं होती, तो ये बहुत ही आसानी से आपका, आपकी बालकनी में चल जाएगा दोस्तों। तो इसको भी आप आसानी से अपनी बालकनी में लगा सकते हैं। उसके बाद आता है दोस्तों सिंगोनियम, बहुत ही खूबसूरत प्लांट है ये, बहुत ही प्यारा प्लांट है। इसकी पत्तियाँ इतनी सुंदर है दोस्तों और ये आप देख सकते हैं छोटे से पोट में मैंने लगा रखा है, कितना ज़्यादा घना हो रखा है और ये बिल्कुल आसानी से ग्रो हो जाता है। एक पत्ती भी अगर आप लगाएंगे मिट्टी में या पानी में तो आसानी से ग्रो हो जाएगा। तो इसको भी आप अपनी बालकनी में ऐड कर सकते हैं, इसको भी धूप की ज़रूरत नहीं होती है। धूप अगर इसको डायरेक्ट धूप में रखेंगे तो इसकी पत्तियाँ पीली पड़ जाती है और ये ख़राब हो जाता है दोस्तों। तो इसलिए आप अपनी बालकनी में इसको बहुत ही आसानी से ऐड कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद आता है मनी प्लांट। मनी प्लांट तो हर घर में होता है दोस्तों, लकी प्लांट है ये हमारे घर के लिए और बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। ये भी कई वैरायटी में आता है और इसको भी आप आसानी से कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं और आप इसको लगा सकते हैं अपनी बालकनी में। इसको भी धूप की ज़रूरत नहीं होती, ब्राइट लाइट और हवा इसके लिए बहुत ही आसानी से इसे आपकी बालकनी में मिल जाएगी और आसानी से आपकी बालकनी में ग्रो हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद आता है दोस्तों क्रोटोन। क्रोटोन बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, एक अलग ही खूबसूरती देगा ये आपकी बालकनी को, बालकनी को और बहुत ही प्यारा प्लांट है। इसको भी आप लगा सकते हैं, इसके भी बहुत सारे बेबी प्लांट हो जाते हैं और ये एक से कई पौधे बन जाते हैं। तो बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम केयर में चलने वाला ये प्लांट है, इसको भी आप आसानी से अपने बालकनी में इसको दोस्तों ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आता है मोस्टेरा। मोस्टेरा भी बहुत सुंदर प्लांट है, इसकी पत्तियां आप देख सकते हैं कितनी सुंदर है। तो इसको भी आप अपनी बालकनी में ऐड कर सकते हैं, इसको धूप की ज़रूरत नहीं होती दोस्तों, ये ब्राइट लाइट में चल जाता है। इसके बाद रबड़ प्लांट आता है। रबड़ प्लांट भी बहुत खूबसूरत प्लांट है, इसको धूप की ज़रूरत नहीं होती, ब्राइट लाइट और हवा में काफ़ी अच्छा चलता है और इसको भी आप अपनी बालकनी में लगा सकते हैं दोस्तों। ये तो कुछ ये थे दोस्तों कुछ ऐसे प्लांट जो अगर आपकी बालकनी में धूप नहीं आ रही है तो ये बहुत ही आसानी से चल जाएंगे और आपकी बालकनी को हमेशा हरा भरा रखेंगे। तो ऐसे प्लांट आप लगा सकते हैं। बहुत ही सुंदर प्लांट है और बहुत ही कम केयर में चलने वाले ये पौधे हैं, तो इसको आप लगा सकते हैं दोस्तों। आ, कैसा लगा मेरे वीडियो? मुझे उम्मीद है कि पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को।